में आपके साथ एक सिम्पल सी रेशपी शेयर करने वाली हूँ यह बाँधी टेस्टी और यमी बन्ती है तो आज मैं बिम्डी जिसे लेडी फिंगर भी भी बहुंते हैं मैं इसाई डिस्पी बताने वाली हूं, बहुत ही मजदार रिस्पी बनने वाली है, बहुत ही जटपड बनने वाली है, यह सुबह की breakfast हो या फिर दोपएर के lunch हो गो तो यहां मैंने जो भींडी है उसे मैंने काट लिया है तो हिंदी में इसे भींडी बोलते हैं इंग्लिस में लेडी फिंगर बोलते हैं और आपकी भासा में क्या बोलते हैं अगर आप अलग-अलग शेत्र से हैं तो कॉमेंट करके जरूर बताईएगा और यहां पर मैंने मस् बहुत ही अच्छे बनते हैं तो में थोड़े से जीरे ले लिये हैं और दो लाल मिर्स ली हैं एक मैं प्याज ले लिये हैं तो हमें भिणी के साथ ही से पकाना भी है तो भinडी को भी fry करनी है और प्याज को यहां पर ज्यादा प्रआ कर लेंगे ना तो भिडी मुटि म्तलब भिंडी के साथ में जब पाइझ परेंगे तो पाइज जले-जले से हो जाएंगे गए इससे बहुत जादा नहीं प्राइई करेंगे और मैं शकर पर बहुत ही सिंपल सी रेस्पी है लेकिन इसमें मैं कुछ ऐसे ट्रिक्स बताऊंगे जिसे कि आपकी जो विंडी बहुत के एकदम से कचुमर की तरह बन जाते हैं मेरी भींडी बहुत अची बनेगी तो मैं जो तरीका बता रही हूं यहां मैंने थोड़ी सी गार्लिक पेस्ट टाली है इसमें लसुन का पेस्ट और उसे डालके प्याज के साथ ही हम थोड़ा फ्राइ कर देंगे अब मैं यह जो भींडी बनके रेडी होगी हो एकदम से मतलब की खिली खिली रहेगी बिल्गुल भी यह नहीं होंगे पचकेंगे नहीं बहुत के पिचक चाते हैं पूरे बीज बेगरा बाहर आ जाती है वो बिल्गुल भी नहीं होगी आपी देखने में भी अच्छी लगेगी और ख अपने टेश्ट के अगॉर्डिंग और जीतनी बिंडी है उसी के अगॉर्डिंग आपके यहां पे सॉल्ट एड करने है और थोरी सी टर्मरी पॉडर तो अब इन सब को मच्छे से कर लेंगे मिक्स और इसे हम फ्राइब होने देंगे और यहां पर वो जो ट्रिक्स मैं बत पुर्ण कर तो यहां पर न होहीं कर रही हूं कि मैंने लेमन जुछ जाल दिया और अब मैं इहां पर इसे फ्राइब करना है बहुत हाय दिन जाना में करना लो में आहिं ज्यादा में जाना है तो यहां पे फ्लेम मिडियम पे ही है अभी हम मैं एहां पे लो कर दूंगी क्योंकि मैंने यहां पे 3-4 मिनट इसे फ्राई कर लिया है तो आप देख सकते हैं इसी कलर हो गई है चेंज और आप देख सकते हैं कि विंडी बिल्बूली पचकी नहीं है नहीं इसके पीज बाहर ह प्रैंडि नहीं है लस्लसे मुए हैं काफी अच्छी बनी है यह बिंडी तो आप मैं इछे जैसे ही फ्राइ करूंगी और कि 2-3 मिनट और में बिंडी हमारी बाइब कर दोदी हो जाएगी तो इस तरह से हमारी जो यह बिंडी है और उल्मुष रडी हो चुकी है तो मैं एक देड़ मिनट में इसे अब गैस को आफ कर दूंगी और शी निकाल दूंगी सर्विंग प्लेट में तो फ्रेंड अगर मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक से और कॉमेंट जरूर कीजिए चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके व अगर के बनाईए और अपनी एक्सप्रियेंस हमारे शाथ स्याय कीजिए और अगर इसमें कोई भी इसके अलावा और आपको कुछ भी और जानना हो पूछ रहा हूं उससे तो आप मेरे कॉमेंट मॉक्स बॉक्स में चाकर के कॉमेंट करके जरूर पूछिए तो चलिए हमा कि लगे सिहाँ ईुर जा अधरो चलिए हमारे शाली कीजिए तो बॉप्स बॉक्त रहा हूं रहा हूं पहा हूं